गुजरात के लोग इनको अब खुल के सडकों पे गानिया दे रहे हैं किसी भी तरह से आम आदमी पार्टी को खतम कर दो आम आदमी पार्टी को कुचल दो केजरीवाल को करश कर दो बकट सिंग देश को अंग्रेजों से आजाद कराने के लिए लड़े थे हमें इन लुटेरों से देश को अजाद कराना है खुले आम देश भर में घूम घूम कर MLL खरीदने वालों से देश को अजाद कराना है ये लोग खुले आम देश का पैसा लूट के विदेशों में ले जा रहे हैं जितना अंग्रेजों ने भारत महा को 200 साल में नहीं लूटा, उससे कई गुना ज्यादा इन्हों ने देश को 75 साल में लूट लिया। आज देश में बहुत ज्यादा महंगाई हो गई है, एक आम अदमी को अपना घर चलाना मुश्किल होता जा रहा है। हर चीज महंगी होती जा रही है। चारों तरफ बिरुजगारी है। लोगों के धंदे बंद हो रहे हैं, नौकरियां खतम हो रहे हैं। आज किसी भी सरकार का सबसे पहला काम होना चाहिए। किस तरह से आम जनता को महंगाई और बिरुजगारी से रहत दिलवाए? पर इन्हें उसके कोई परवाई नी है इन्हें 24 घंटे बस गंदी राजनिती करनी है आज कर 24 घंटे इनका बस एक ही काम है किसी भी तरह से आम आदमी पार्टी को खतम कर दो आम आदमी पार्टी को कुचल दो केजरीवाल को करश कर दो आम आदी में पार्टी वालोंने पहले दिल्ली जीत ली, फिर पण्जाब जीत लिया, अब ये गुजरात जीत जाएंगे, फिर पूरा देश जीत जाएंगे, केजरी वाल को रोको, आम आद्मी पार्टी को कुचल दो, इनको बस यही एक काम बचा है कल उन्होंने विजय नायर को गिरफतार किया कौन है विजय नायर आम आदमी पार्टी का एक छोटा सा कारे करता है हमारा कम्मुनिकेशन का काम देखता है पहले इसने पंजाब में बहुत अच्छा काम किया था पंजाब में हमारी सरकार बन गई अब विजय गुजरात का कम्मुनिकेशन संभाल रहा था गुजरात की सारी गुजरात का सोशल मीडिया देख रहा था उसको इन्होंने गिरफतार कर लिया कह रहे हैं कि उसने शराब घुटाला किया है दिल्ली में मुझे समझ नहीं आता हूँ उसका शराब या शराब घुटाले से क्या लेना देना है वो तो गुजरात का सोशल मीडिया देखता है एक छोटा सा कारे करता है पिछले कुछ दिनों से उसको रोज पूछताज के लिए बुला रहे थे लोग उस पे जबर्दस्ती जोर जबर्दस्ती डाला जा रहा था कि जूट मुट मनिश सिसोधिया का नाम ले लो ने तो तुमें भी गिरफ्तार कर लेंगे पर वो आम आद्मी पार्टी का एक सच्चा कारे करता है उसने जूट बोलने से इंकार कर दिया इसलिए कल इसको गिरफतार कर लिया इन्होंने मनीश सोधिया जी के घर पे रेड़ की कुछ नहीं मिला मनीश जी के बैंक लॉकर की तलाशी ली कुछ नहीं मिला अब ये इस तरह से जोर जबर्वस्ति करके मनीश सोधिया को फसाना चाहते हैं इन्होंने विजयनायर के घर पे एक मही पार्टी का ग्राफ बहुत तेजी से बढ़ता जा रहा है गुजरात के लोग इनको खुलके सडकों पर गानिया दे रहा है इसलिए ये आम आत्मी पार्टी को कुछलना चाहते हैं 24 घंटे ये लोग बस ये ही सोचते रहते हैं कि आम आत्मी पार्टी को कैसे कुछला जाए पहले इनोंने सतिंदर जैन को एक पूरे फरजी केस में गिरफ्तार किया फिर उनने अमानतुल्ला को एक फरजी केस में गिरफ्तार किया कल इनोंने विजय नायर को गिरफ्तार कर लि आज मेरी आम आदमी पार्टी के देश भर के हर कारेकरता से अप्तील है अगर विजयनायर गिरफतार हो सकता है तो आम आदमी पार्टी का कोई भी कारेकरता गिरफतार हो सकता है सभी कारेकरता गिरफतारी के लिए तयार है ये लोग आपके उपर भी जूटा केस लगा के आपको गिरफतार करेंगे देश भर के कारेकरता इसके लिए तयार है खासकर गुजरात के कारेकरता तयार है आज भगत सिंग का जनन दिन है रह रहके उनके संगर्ष और उनके कुर्वानी की याद आ रही है भगत सिंग ने देश की आजादी के लिए सर्वच कुरुबानी दी थी हस्ते हस्ते वो 23 साल का शक्स फांसी पे चड़ गया हमें भगत सिंग के बलिदान से प्रेरना लेनी है ये आजादी की दूसरी लड़ाई है भगत सिंग देश को अंग्रेजों से आजाद कराने के लिए लड़े थे हमें इन लुटेरों से देश को आजाद कराना है खुले आम देश भर में घूम घूम कर MLA खरीदने वालों से देश को आजाद कराना है ये लोग खुले आम देश का पैसा लूट के विदेशों में ले जा रहे हैं जितना अंग्रेजों ने भारत महा को 200 साल में नहीं लूटा उससे कई गुना ज्यादा इन्हों ने देश को 75 साल में लूट लिया पहले एक पार्टी ने लूटा अब दूसरी पार्टी लूट रही है हमें इन से देश को बचाना है ये लोग तुम्हें फासी पे तो नहीं चड़ाएंगे पर देश भर में आम आदमी पार्टी के हर छोटे से छोटे कारेकरता को जेल बेजा जाएगा तुम्हारे उपर भी जूटे केस करेंगे क्या आप जेल जाने को तयार हो अगर हाँ तभी आम आदमी पार्टी में रहना जिस जिसको जेल जाने से डर लगता है आज आम आदमी पार्टी छोड़ दो उनकी पार्टी में चले जाओ जो लोग भगत सिंग की तरह देश के लिए सर पे कफन बांद के सरवुच कुरुबानी देने को तयार है वो ही आमादमी पार्टी में रहना आज 75 साल के बाद एक ऐसी पार्टी आई है जो भगत सिंग के सपनों को पूरा कर रही है हर बच्चे के लिए अच्छे शिक्षा का इंतिजाम कर रही है हर भारते के लिए अच्छे इलाज का इंतिजाम कर रही है बिजली, पानी, सड़क का इंतिजाम कर रही है देश को तरक्की के रास्ते पे ले जा रही है ये उसे रोकना चाहते है यह नहीं चाहते हैं कि देश की तरक्यों, यह लोग चाहते हैं कि इनकी लूट जारी रहे, या आजादी की दूसरी लड़ाई है, आज दिली में पचास से अधिक स्थानों पे रग्दान शिविर लगाए जा रहे हैं, भगत सिंग के जन दिन के अफसर पे आप भी जरूर र भारत माता की जय, जय हिंद